जिंदगी भर काम आएंगी ये पांच बातें। नंबर एक, सबसे समझदार व्यक्ति वो होता है जिसके आंख कान तो खुले हों परंतु मुंह बंद हो। यानी कि समझदार इंसान वही है जो देखता और सुनता तो सब है, लेकिन बोलता सिर्फ तब है जब जरूरत होती है। फालतू और बेकार की बातें करने से अच्छा है कि हम तभी बोलें जब जरूरत हो। अक्सर वो लोग जो बिना मतलब कुछ न कुछ बोलते ही रहते हैं, उनकी बातों को कभी कोई सीरियसली नहीं लेता। इसलिए देखें, सुनें और चीज़ों को समझने के बाद अपनी बात कहें। नंबर दो, जो लोग हमेशा अपनी गलतियों पर ध्यान देते हैं और उनसे कुछ सीखते हैं, वही लोग बुद्धिमान कहलाते हैं। ये बात सच है कि जो इंसान अपनी गलतियों से सीख लेता है वो दोबारा कभी एक जैसी गलती नहीं दोहराता, और यही एक बुद्धिमान व्यक्ति की निशानी होती है। बुद्धिमान व्यक्ति अपनी गलती को समझकर उससे सीख लेकर जिंदगी में आगे बढ़ते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कई बार बताने के बाद भी एक ही गलती कई बार करके खुद को दूसरों के सामने बेवकूफ़ साबित कर देते हैं। नंबर तीन, जैसे एक अच्छा बीज एक बड़े से पेड़ को जन्म दे सकता है, उसी तरह एक अच्छा विचार हमारे जीवन में कई सारी खुशियों को जन्म दे सकता है। हमें अपने मन में आने वाले हर अच्छे विचार को संभाल कर रखना चाहिए और मन में आने वाले सभी उल्टे सीधे और गंदे विचारों को हमेशा अपने से दूर रखना चाहिए, क्योंकि अच्छे विचार ही हमारी सोच और समझ को अच्छा करते हैं। अच्छी सोच और अच्छे विचार ही एक अच्छे इंसान की निशानी होती हैं। नंबर चार, रोते हुए को रुलाना, डरते को डराना, यही दुनिया की रीत है। इसलिए ना कभी डरें और ना कभी रोएं। खुद को हर परिस्थिति में मजबूत रखें। दूसरों से बेवजह डरना या अपने हालातों पर रोते रहना एक कमजोर व्यक्ति की निशानी होती है। एक बात हमेशा याद रखें, हर व्यक्ति अपने आप में ताकतवर होता है और वो जब चाहे तब अपनी जिंदगी और हालातों को बदल सकता है। इसलिए खुद को कभी कमजोर ना समझें। नंबर पाँच, जब आप बहाने बनाते हैं तो किसी और को नहीं बल्कि आप खुद को धोखा देते हैं और अपनी सफलता को खुद से दूर कर देते हैं। एक कामचोर और असफल व्यक्ति की सबसे बड़ी निशानी होती है बहाने बनाना और हर काम से खुद को दूर रखना। बहाने बनाने वाला भले ही काम से बच जाता है, लेकिन हर बार वो कुछ नया सीखने का मौका भी गंवा देता है। जब कोई ऐसा काम हो जिसे करने से आपका फायदा हो, उस काम को ना करने का कभी बहाना ना बनाएं। हम जब जब कुछ नया काम करते हैं तो हर बार हमें कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलता है। इसलिए बहाने कम बनाएं और काम ज़्यादा करें और कुछ ना कुछ नया सीखते रहें। आशा करता हूं दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आई होगी और इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला होगा। इस वीडियो पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।